जय श्रीक कोटेश्वर महादेव जय मा काली पाट जय मा घड काली का आज देश के विबिन्न हिस्सों में नववर्ष मनाये जाता है आज नवरात्री का भी आरंब हुआ है मैं आप सभी को नववर्ष की और नवरात्री की अनेक अनेक शुबकामनाय देता हूं बाला घाट की धर्ती भारत की नारी शक्ति के पराक्रम की साक्षी है मैं विरांगना रानी जुर्गावती और रानी अवन्ति भाई की इस धर्ती को प्रणाम करता हूं आज जनता जनार्दन का है सलाब ये जन सलाब ऐसा लग रहा है जैसे केशरिया सागर नजर आ रहा है और इतनी बड़ी तादाद में माता और बहनों का अश्दे उनके आशिरवाद ये साप साप दिखा रहा है कि चार जुन को मद्द प्रदेश में क्या परणाम आने वाले हैं चार पांच महिने पहले विदान सभा चुनाओं में ही यहां आप सब लोगों ने मिल करके कॉंग्रेस को पूरी तरह साप कर दिया अब लोग सभा चुनाओं में तो कॉंग्रेस के लोग भाजपा से नहीं लड़ रहे हैं कि एक दूसरे से लड़ रहे हैं और इसलिए एंपी के कौने कौने से आवाज आ रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों 2024 का लोग सभा चुनाओं 21 सदी के भारत का बहुत एहम चुनाओं है यह सिरफ चुनाओं नहीं है कौन एंपी बने कौन न बने इतने भर का यह चुनाओं नहीं है यह चुनाओं नए भारत के निर्मार का मिशन है यह विक्सित भारत विक्सित मत्यपदेश के संकल्प को नई उर्जा देने वाला चुनाओं है जब 320 में दुनिया के बड़े बड़े फैसले और संभव लगने वाले फैसले भारत में लिये जाते हैं तो हर देश वासी को लगता है उसकी ताकत बढ़ गई है जब अमेरिका से लेकर आस्ट्रेलिया तक भारत का डंका बजता है तो हर देश वासी को लगता है कि उसका अपना सम्मान बढ़ा है कभी कॉंग्रेस सरकार अपनी शिकायते लेकर दूसरे देशों के पास जाती रहती थी लेकिन आज वक्त बदल चुका है दुनिया के बड़े बड़े देश आपस में युद्ध कर रहे हैं देश भारत से अपने मुद्धों पर बात करने के लिए आते हैं अपने देश का रुत्वा देखकर हर हिंदुस्तानी का होसला बुलंद हो जाता है यह चुनाव देश के इसी बड़लाव को नई बुलंदी देदे का चुदाव है साथियों आजादी के बाद दसकों तक कॉंग्रेस बहुत ही पुरानी सोच पर चली एक तो उनके मन में आजादी के अंदोलन का अहंकार भरा पड़ा था और सामान ने मान भी ने जाजादी के अंदोलन में क्या किया तपस्या की बलिदान किया उसको उन्होंने सत्ता में आते ही नकार दिया और एक चोटी सी कोट्री चोटा सा परिवार का कुणबा हावी हो गया और उसी की सोच देश को पिछडे पन की तरफ धकेलती गई कॉंग्रेस सोतनी थी हम तो गरीब देश है और गरीब देश को आधूरिक सडकों की आधूनिक रेल की नए एरपोर्ट की क्या जरूरत है कॉंग्रेस के बड़े रेता जिन दो तीन बड़ों शहरों में रहते थे वहां अपने लिए सुमिदाय जुटा कर यह लोग देश के दूसरे शहरों को भूल जाते थे सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रही बीजेपी सरकार देश के हर शहर को देश के हर गाउं को प्रात्फिक्ता दे रही है हमारी सरकार देश में आधुनिक इंफ्रास्रक्टर पर लाखो करोड रुपे खर्च कर रही है आधुनिक सुविधाओं पर इतना पैसा देश की किसी सरकार ने आज तक खर्च नहीं किया है आज चाहे यहां सीवनी नाकपुर के बीट फोर लेन हाइवे हो गौंदिया बालागाट सीवनी हाइवे हो नर्वदा प्रगतिपत बिंद्य प्रगतिपत हो आधुनिक बंदे भारत ट्रेन हो अम्रुद भारत स्टेशन योजना के तर मध्यप्रजेश के अस्षी स्टेश प्रगतिशनों का विकास हो कि बीजेपी सरकार कि एमपी का काया कल्प कर रही है कि बालागाट से गौंडिया वाली जिस ब्रोड गेज रेलिवे लाइन की नीव करीब 30 साल पहले रखी गई थी उसे भी ये मोदी ने आकर के पूरा किया बालागाट की वारा सिवनी हैंलूम साडियों को जी आई टेग मिले बनारसी साडियों की तरह उनकी भी धुम्मचे बीजेपी सरकार इसके लिए भी काम कर रही है यही विख्षीत मध्यप्रदेश से विख्षीत भारत की मोदी की गारंटी है यह बड़लाव केवल दस वर्सों की मेहनत का परड़ाम है इतना सारा हुआ है लेकिन मोदी का तो यही कहना है कि यह तो अभी ट्रेलर है अभी तो बहुत कुछ करना है देश को बहुत आगे लेकर जाना है भाईयों बेनों आप मेरी जिन्दगी को जानते है बहुत बारी की से आपने मुझे बराबर देखा है तरासा है और आपने देखा है मोदी मौज करने के लिए पादा नहीं हुआ है मोदी मेहनत करता है कि उसके लक्ष बहुत बड़े है देश के लिए है आपके लिए है आपके बच्चों के उजवल भविश्य के लिए है और यह मेहनत इसलिए कर रहा हूं जब इतना सारा काम हुआ तो लोग कहते हैं मोदी जी आप इसको ट्रेलर को कहते हैं इतना सारा कर लिया अब मैं गाउं की बाशा में अगर समझाना है तो मैं यही कहता हूं कि आपने देखाव का गाउं में दिवाली के दिनों में बड़ा रोकेट छोड़ना है बहुत उंची जाने वाला रोकेट छोड़ना है तो बच्चे क्या करते हैं को पहले वह सब्सक्राइक में उसको जलाते हैं फिर दूर से फुल जड़ी से उस रोकेट को थो अग्नी देते हैं और फिर रॉकेट दुरता है कि होता है न था है में अब भूल जड़ी देखकर विलगता सथ है बहुत बढ़ता के भुट रहे हैं कि लेकिन उसका लग तो उस रोकेट को उपर ले जाना होता है वैसे ही मोदी ने अब तक जो काम किया है ना वो तब फुल जड़ी है पुल जड़ी अभी तो विकास का रोकेट और उंचे ले जा रहा है भारत के पूरे सामर्थ से असली दिवाली मनने यह तो अभी बाकी है और इसके लिए ही मैं आपसे आसिरवाद मांगने आया हूँ साथियों आज भाजपा सरकार बंचीतों को वरीता देते हुए काम कर रही है भाजपा ने समाज के उस दलीत पिछडा आदिवासी वर को सम्मान दिया है जिसे पिछली सरकारों ने पैचान से भी बंचीत रखा था आज बीजेपी सरकार एमपी में साड़े पाच करोड जरूरत मंदों को मुप्त राशन दे रहा है ये राशन पाने वाले बहुत बड़ी संख्या में इसी वंचीत समाज से आते है एमपी के 44 लाग गड़ीब और वंचीत लोगों को तब तक पक्का घर नहीं मिला जब तक मोदी ने संकल्प नहीं लिया एक समय था जब मद्द प्रदेश में केवल दस प्रतिशत घरों में पाईप से पानी पहुंचता था अधिकांस आधिवासी इलाकों में पानी की सप्लाई की सुवीदा तक नहीं थी हमने इतने कम समय में MP के करीब सतर लाक गरों में नल से जल की सुवीदा पहुचा दी है आज MP के 80 लाक से अधिक किसानों को किसान सम्मान नीदी का लाब मिल रहा है यहां का किसान जो चिन्नोर चावल उगाता है और जो मुझे भी बैट भी दिया गया उसे अब पूरे देश में पहचान मिली है यही नहीं कॉंग्रेस ने हमारे आदिवासी भाई बेहनों को जल जंगल जमीन के अधिकारों से भी बंचित रखा था आज एक करोड से जादा जन जातिय सबाज के लोग पेशा कानून का लाब ले रहे लाखो आदिवासी भाई बेहनों को बन दिकार का पट्टा भी भाजपा सरकार नहीं दिया है मद्द प्रदेश में हमारे युवा साथी मोहन यादव जी और उनकी सरकार गरीब और आदिवासी समाज के कल्यान के लिए दिन रात काम कर रहे लेकिन साथ्यों दूसरी और कॉंग्रेस है जो अभी भी अपनी पुरानी मानसिक्ता में जकड़ी हुई है भाजपा जब देश में पहली महिला आदिवासी महिला रास्पति के लिए आगे बड़ी तब कॉंग्रेस ने उन्हें हराने के लिए पूरी ताकट लगा दी कॉंग्रेस ने कभी आदिवासी विरासत का सम्मान भी नहीं किया कॉंग्रेस ने तो गोविन गुरु जैसे क्रांति कारियों को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जात तक नहीं दिया था कॉंग्रेस आज़ाजिका स्रे किसी आदिवासी को नहीं अपने शाही परिवार को देना चाहती है यह हमारी सरकार है जिस्ते गोविन गुरु को स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा दिया यह हमारी सरकार ने तंकियां मामा को सन्मान दिया यह हमारी सरकार ने पहली बार भगवान बिरसा मुंडा की जैनती पर जन जातिये गवरव दिवस की शुरुवात की आप मुझे बताईए इस कॉंग्रेस को क्या एक भी सीड पर मोका मिलना चाहिए क्या ? एक पर भी मिलना चाहिए क्या ? पूरी तरह क्लिन करना चाहिए नहीं करना चाहिए साथियों, कॉंग्रेस ने अब आजकाल एक इंडी अनायज बना कर देश के खिलाब बिगुल फुक दिया है ये लोग आपस में एक दूसरे से जगडते हैं लेकिन कहते हैं कि मोदी को रोकने के लिए साथ आए हैं लेकिन असल में उन्हें मोदी को नहीं रखना है, इंडी गडबंदन वालों को मोदी को रोकना नहीं है, देश के विकास को रोकना है इसलिए ये लोग मोदी को गालिया दे रहे हैं, मोदी को धमकिया दे रहे हैं मैं आपना सब को छोड़कर देश सेवा के मीशन को लेकर चला हूँ मोदी के लिए मेरा भारत ही मेरा परिवार है जो लोग अपनी तिजोरिया भरने राजनिती में आये हैं वो मोदी को धमकिया दे, मोदी तो अपनी कमाई भी देश के काम लगा देने के आदत रखता है मैं एमपी की धर्ती से बताना चाहता हूँ मोदी भक्त है महाकाल का मोदी जुखता है तो या तो जनता जनारदन के सामने या महाकाल के सामने मैंने महाकाल से देश सेवा के लिए गए गालिया और अपमान को बरदास करना सीखा है और मैंने देश विरोधी ताकतों को अंजाम तक पहुंचाना भी सीखा है मोदी इनकी जीदर भब्कियों से डर्ने वाला नहीं है साथियों ये इंडी गंडबजन मुझसे कितना चीड़े हुए हैं ये पुरा देश देख रहा है मोदी देश की सुरुक्षा की गारंटी देता है तो लोग मोदी को गाली देते हैं मोदी कस्पिर से 370 को हटानी की गारंटी पूरी करता है तो लोग पाकिस्तानी की भाषा बोलने लग जाते हैं मोधी गरीब कल्यान की गारंटी देता है माताव बेनों के लिए इजजद घर बनाने की बात करता है ते लोग मोधी का मजाव उड़ाते हैं बाला गाड की धर्ती राम पाईली की भूमी जो भगवान राम के वनगमन से जुड़ी है उनी राम लला की जब प्रान प्रतिश्चा होती है ते लोग मोधी को गाली देते हैं और केवल मोधी को गाली देतों समझ आता है इंडिया लाइस के लोग सनातन धर्म को नश्करने की स्वगन खाकर इस चुनाव में उत्रे हैं भावी और बैनो मुझसे इनकी एक और बड़ी दुश्वणी है बीजेपी सरकार आज प्रस्टाचार के एक एक रास्ते को बंद कर रही है बीजेपी सरकार गरीबों के हक का पैसा सीधे गरीबों के खाते में भेज रही है जिन्होंने डेश का पैसा लूटा है अब उनके उपर कानून का सिकंजा भी कसा जा रहा है परिवारवादी पार्टियों के नेताओं के पांट से खुले आम सेंकड़ों करोड रुपे बरामत हो रहे है नोट गिनने वाली मशीने ठक जाती बिगर जाती है खराब हो जाती है लेकिन कॉंग्रेश पार्टियों और इड़ी गर्बंदी के लोग बिना किसी शर्म के खुले हाम ब्रस्टाचारियों पर कारवाई रोकड़े के लिए रेलिया कर रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ इंडिय अलाइंस में इकटा हुए इन लोगों की मुझसे यही दुश्मनी है लेकिन मैं आपको गरंटी देता हूँ ब्रस्टाचार का पैसा जिस जिस तीजोरी में गया है उसे मैं बहार निकालके रहूँगा अगले पांच साल यह काम और तेजी से होगा होना चाहिए नहीं होना चाहिए साथियों तीसरे कारकाल में देश बड़े और एतिहासिक फैसले ले सके इसलिए मुझे आपका भरपूर आशिरवाद चाहिए बीजेपी ने बाला गाड से श्रीमती भारती पारधी को और मंडला से श्रीफगंसी कुलस्ते को प्रत्यासी बनाया है इन्हें आप रिकॉर्ड मतों से विजई बना करके भेजेंगे तो मोदी को मजबूती मिलेगी 19 एपरिल को गर्मी कितनी ही भेंकर क्यों न हो हमें मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ेंगे इस बार हमने हर पोलिंग बुद जीतना है जीतोगे ज्यादा से ज्यादा मतदान कराओगे अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे इधर से तो आवाज नहीं आ रही है करोगे तो पीछे तो आवाज नहीं आ रही मेरा काम करोगे पक्का करोगे लेकिन ये चुनाओ वाला काम नहीं है करोगे देखिए 19 एप्रिल तक आप अनेक परिवारों में जाएंगे जब उन सब को मिलने जाएं तो उनको कहना कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुंचा दोगे हर घर में पहुंचा दोगे जब मेरा प्रणाम आप पहुंचा हो गया तो हर घर के माता बहने मुझे आशिर्वाद देगी और उनके आशिर्वाद मेरी बहुत बड़ी उर्जा है देश के लिए दोड़ देगी ताकत है मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद